हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्वाध्याएकेडमी पर आज है 12 मई और मैं लेकर आए हूं मद्ध प्रिदेश के साथ ही कुछ महचपूर्ण खबरें तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें और यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें आज की वीडियो की पीडिये फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल और के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले एक बार हम मंत्री मंदल को दुबारा से रिवाइज करते हैं तो बरतमान में जो मुख मंत्री है वह सिवरा सिंग चोहान ग्रह लोग स्वास्त एवं परिवार कल्यान मंत्री है दॉक्टर नरुत्रम मिश्रा, चलसंसादन मंत्री हैं श्री तुलसी राम सिलावट, खाद नागरे कापूर्ती एवं भोक्तर संदक्षन सहकारता मंत्री हैं श्री गोविन सिंग राजपूत, आदिम जाती कल्यान मंत्री कुमारी मीना सिंग, किसान कल्यान तथा कृसी वि उत्तम मिश्रा इन्होंने ही इस योजना का सुभारम किया है, यह योजना है, यह मात्र पास दिनों में ही तयार की गई और इसे चालू किया है, यह भारत की पहली योजना है, जो किसी राज में सुरू की गई है, और इसको शुरू करने वाला मद्धपदे जो है वो पहला राज बनिया है इस योजना के तहत होगा क्या तो जो अभी COVID-19 महामारी चल रही है उसके चलते FIR करने में समस्या हो रही है और थानों में भी भीड़ लगने की संभावना होती है तो इसको कम करने के लिए के द्वारा ये योजना बनाए गई है कि जिसके तहत कोई भी ऐदी FIR लिखवाना चाहता है तो उसे सूजना देनी होगी ठाने में और ठाने से पुलिस कर्मी जाकर के उसके घर पर ही जाकर FIR को नोट करेंगे तो चलिए देखते हैं अगला कॉस्चन हाली में मद्द प्रदेश की मुख निर्वाचन अधिकारी किसे नुक्च किया गया है तो हाली में मद्द प्रदेश की जो है मुख निर्वाचन अधिकारी बरिस्ट वी आल कांताराउं ये केंदर की प्रिती नुकती पर चले जाने के बाद प्रदेश के मुख निरवाचन अधिकारी और रश 2002 बेच के अधिकारी अतरिक्त मुख निरवाचन मधिकारी ओंड 248 पर निक्ड के 92 साल की उम्र में निधन हो गया है वे कौन थे तो मोहर सिंग जो है ये चंबल के एक डखेद थे जिनका अभी हाली में मद्ध पिदेश के भिंड जिले में निधन हो गया है ये 92 साल के थे और सुत्रों के अनुसार मोहर सिंग ने में 1955 में संपत्ती विवाद को लेकर एक विक्ति की हरक्तिया करती थी और उसके बाद से ये डखेद बन गया थी 60 के दसक में इस दस्टू के ऊपर लगभक 315 अपराद दर्ज थे और गिरफतारी के समय इनके ऊपर 2,00,000 रुपे का इनाम घोसित किया गया था अधि मोहर पुलिस को एनकाउंटर की खुली चुनोतियां भी दिया करते थी तो यह फोटो में मोहर सिंग जिनका भी हाली में निधन हो गया है अगला कोश्चन है मद्द प्रदेश के इंदोर सहर के नए निगम आयुक्त के रूप में किसे निक्ट किया गया है तो मद्द प्रदेश उनको हटाकर उनकी जगे आसिस सिंग को कलेक्टर बनाया गया है और जो सिसांग मिश्रा है वो उन्हें अब मद्द प्रदेश आसन में अपर सचिब निक्त किया गया है अगला कोश्चन है विप्रों के अजीम प्रेम जी ने किसे सहयोग देने का आश्वासन दिया है तो उन्होंने कोरोना बीमारी का मुकाबला करने के लिए लगबख एक करोड़ रुपए के उपकरण देने का भरोसा दिलाया है प्रेम जी ने जो सहायता देने का आश्वासन दिया है उसमें लगबख 10,000 पीपी किट भी सामिल है ताकि जमीनी इस तरह पर कार कर रहे स्वास् देने की घोशना की है अगला कोस्चन है नैक बैदता अबदी बढ़ाने की मांग किसने की है तो नैक बैदता अबदी बढ़ाने की मांग जो है अभी हमारे बरतमान के राजपाल स्री लाल जी टंडन ने की है और ये नैक ग्रेडिंग प्राप प्रिश्वेद्यालाओं के यह कहा है पत्र में नेक की बर्तमान बैदतावदी को भी चक्र के अनुसार बढ़वाने का आकरे किया गया है तो बात करें नेक की तो इसका फुल फॉम होता है नेशनल एसेस्मेंट एंड एक्रीडेशन काउंसल और यह जो है हमारे यहां के विश्विध्यालेओं के लिए एक ग्रेडिंग तैयार करते हैं अगला क्वेश्चन है राजिस्तरिये मॉनिटरिंग समीती का गठन किसके तहत किया गया है तो जो राजिस् समीती का गठन का आदिस जारी किया गया है और राजिस्तरिये क्रियानवन समीती प्रदेश में योजना के क्रियानवन प्रगती तथा दैनेक क्रियानवन में आने वाले गतिरोद की समीक्षा करेगी अगला कोस्चन है मुखमंत्री श्री चोहान ने लाड़ी लक्ष्मियों के लिए 12.27 कवड़ रुपे की कितने e-certificate जारी किया है तो हाली में मुखमंत्री श्री सिवराज सिंग चोहान ने अंतराश्टिय महला दिवस के अपसर पर लाड़ी लक्ष्मी योजना के अंतरक एक हजार चालीस प्रकरणों में 12.27 कवड़ रुपे की रासी e-certificate के द्वारा जारी की है तो एक हजार चालीस प्रकरणों के लिए 12.27 कवड़ रुपे की रासी जारी की गई है बात करें अगले कोस्चन की तो मातत्व बंदना योजना में हित्गराहियों को कितने लाख रुपे की रासी जारी की जाएगी तो मातत्व बंदना योजना में जो है वो प्रधानमंत्री की मातत्व बंदना योजना है और इसके अंद्रगत 2655 हित्गराहियों को 52.12 लाक रुपे की रासी ट्रांसफर करने के लिए बैंकों को ऑनलाइन आदिस जारी किये गए है तो अगला कोश्चन है हाली में मदपदे सरकार ने किस कंपनी के भूमी अधिगरंड की कारवाही की है तो मदपदे सरकार के द्वारा जो है मदपदे सरकार के राजस्व विभाग के द्वारा भोपाल कलेक्टर को निर्देश दिया गया है कि वे भी एची एल के अधिपत्त म में सौपी गई छहजार एकड़ भूमी मैं से कुल 1164.21 एकड़ भूमी जो भेल द्वारा उपयोग में नहीं लाई जा रही है को मद्दपदेश शासन राजस्ट विभाग के नाम दर्ज किया जाए और जो यह भूमी है इस भूमी का उपयोग अन्य ओध्यों के गिक निवे स सीजबेश के लिए कितने कितने वगया अंतों किया गया है तो हाली में मद्पदेश से में मद्पदेश से मेरा farmers के 458 विद्धे शारती उनको आज बसों के माध्यम से जम्मू कस्मीर के लिए रवाना किया जा चुका है और प्रमुक सचिप जो है नगरी प्रिशासनियम विकास स्री संजय दुबे उन्होंने बताये कि भोपाल से लगवक 324, इंदौर से 69, जवलपूर से 25, उज्जेन से 18, सागर से 11 और ग्वालियर से 11 बिद्ध्यार्थियों को रवाना किया गया है वहीं उज्जेन से भेजे गए 18 बिद्ध्यार्थी मैंसे 3 नीमच के है यह थे आज का करेंट अफियर्स के वीडियो, यदि आपको आज का करेंट अफियर्स अच्छा लगा है तो इसे शेयर और लाइक जरूर करें और आज की वीडियो की पीडिया फाइल आप हमारे टेलिग्राम चैनल और वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलूड कर सकते हैं और यदि आपने अभी तक हमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें thank you friends